मैं चाहता था कि एशिया से और अपना जो फ्रेंडली नेशन है हमारे सारे फ्रेंड्स है पाकिस्तान वो जीते ये मैच बट अन्फॉर्चुनेटली एक कैच छूटने के कारण और आई थिंग लास्ट ओवर मैं थोड़ा सा यूनो मिस्मैनेजमेंट के कारण मैच जीत गया पाकिस्तान की हार का दुख हुआ है बिल्कुल हुआ है इसलिए हुआ है क्योंकि पाकिस्तान शुरू से ही अग्रेशिव था उन्होंने बहुत अच्छा एज़ा स्पोर्ट्समैन बहुत अच्छा परफॉर्फॉर्मेंस किया नो डाउट देवर बैस सो फार ग्रुप बी फैनल्स में हारा था अच्छा एक इंडियर हुआ है यह साथ वाले पाकिस्तानी से जिस बात तो पुछा रहा है इसके इंट्रिव्यू करो सर कैसा लग रहा है आपको यार हमें तो उस वाकत अच्छा लगा था जब हमने इंडिया को मैच मारा था हमारा हमारा वर्ल्ड कप तो उधर ही खतम हो गया था हमने वर्ल्ड कप उधर ही जीत लिया था बात में भी यह किस्मत की बात है बात में यह किस्मत की बात है बट मैं आपको यह कहूंगा कि अगर आपने यह सोचा कि अगर इंडिया को हराने से आपने वर्ल्ड कप जीता तो यह ऐसा स्पोर्ट्सम ना ये मोका मोका बहुत तंग करती थी तो हमारा चोका चोका उधर ही लग गया जब वर्ल्ड कुप जीत गए उसके बहुत किस्मत है देखें सबस्वरे में जीते हैं यह लोका खुतम हुआ और हमारी किस्मत ही थी समी फैनल में अन्पीटी नहीं मेरे 10-12 पाकिस्तानी बैटे हुए हैं मैं यह चीज मानूंगा कि 12-1 होने के बाद अगर आपको होफला अजवाई हुई है और आपने अच्छा खेला है यह बहुत यह अच्छी बात है मैं इसको बिल्कुल सपोर्ट करूंगा पाकिस्तान को कि अगर एक मैश जीतने से आप अग्रेसिव खेलते हैं और आपकी टीम इतना अच्छा परफॉर्म करती है तो आप ऐसे मैचे जबूँ जी बिल्कुल यह ऐसे एक मैच जैसे हम भी जीते हैं अभी इंशाल्ला ऑस्ट्रेलिया में भी जीतेंगे क्योंकि आप लोग हमारे साथ खेलते नहीं है तो इसलिए मैच ही हमारे 10 मैचों को बरावर होता है क्योंकि पाकस्तान वर्ल्ड कब में जीता नहीं और इसका इंडिया मीडिया बहुत ज्यादा इस चीज़ को उच्छालती थी तो अब उनको कमस का मोका मोका खतम हो गया उनका अगर आगर आप महबत पहलाते हैं भाई हम इंडिया स इंडिया के लिए वर्ल्ड कब की जीत है थैंक्यू सो मच फॉट इंडिया